है तो हेलो फ्रेंड व्लकूम बैक टू नगर वीडियो तो भाई आज हम बात करने वले हैं पिर से शिरी गंगा नगर से अब ओहर के इलेक्टिफिकेशन अफडेट के वारे में तो भाई वैसे मैंने जर्नी नहीं किया कोई इलेक्टिफिकेशन अफडेट नहीं यह लेकिन जो मैंने बात की थी कि 30 तारीक तक CRS हो जाएगा 30 तारीक से पहले 30 सप्टमबर से पहले तो भाई इस अक्तूबर के भी छे दिन हो गया CRS नहीं हुआ तो भाई काफी है नहीं की बात है यार मतलब मैंने वैसे जेश्टेक मेरी तरफ से एक्सप्टेशन थी कि इस तारीक तक हो जाएगा और भाई आप लोगों ने भी मेरी वीडियो में देखा था कि कितना काम हो गया था तो भाई इसके पीछे उस्तों कारण है तो मैं उसके बारे में अभी में बात करूंगा कि क्या सीन है तो भाई पर्स्ट फोल जिन्हों ने भी लैक्रिकेशन अपडेट नहीं कंप्लीट था भाई मतलब ज्यादा से ज्यादा उसको आठ तस दिन में पंदरा दिन में भी किया जा सकता था मतलब अब तक सीरेस हो जाना चाहिए था वो वीडियो मैंने तेरा तरीक को शूट की थी और चोदा तरीक को मैंने यूट्यूब पर डाल दी थी यानि तेरा से तो हमारे एक दोस्त है मलब एमेस मोहन भाई उनके चैनल पर मैंने देखा था कि जब वो सुर्थगर से श्रीगंगा नगर का अपडेट लेकर आ रहे थे तो वहां पर उन्होंने दिखाया था कि श्रीगंगा नगर से अबोर के बीच में वाइरिंग को फिक्स किया जा रह और भ्याएért पता नहीं क्या रिजन है तो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं कि हमारे रेल फैंस का घ्रूप फर उसमें हम बात करते रहते हैं तो भाई मैं उनका नाम नहीं लूँगा एक हमारे फिरोस्पूर के रेल फैंग और एक हमारे श्रीगंगा नगर के रेल एक अ अच्छा निज रहता है तो बहई उन से मैंने अपनी विडियो का लिंक शेयर किया था तो उन्होंने बोला कि अभए दो महींने लगेंगे Hai CES होने मेंमें क्वल मेंने का बाहिए नहीं नहीं में दो नहीं मेन को आ गीनियों के हो जाएगा मेरे को एक अंदर से भाई भाई कि इतने कॉंफिडेंट होकर कह रहे हैं तो कुछ तो रीजन होगा तो मैं भी मैं भी अंदर की बाद उनको पता लगी होगी कि कम्प्लीट करने का प्लैन दो महीने के बाद का मतलब में भी दिसंबर तक का कर रखा है अब पता नहीं क्यों भ कर सकते थे वाई मैंने तो 20 सब्टम्बर के इंड तक भी कर सकते थे लेकिन वह मैं पता क्यों इतना था क्योंकि जब बठेंडा से अब और के बीच में जो काम हुआ था ना वह इतनी फास्ट हुआ था ना मनलब दो दिन पहले वाइरिंग की थी और तीसरे दिन जाकर के सी लेकिन भाई अभी तक नहीं हुआ तो खैर देखते हैं अब कब तक होगा उमीद है भाई जल्दी हो लेकिन हमारे वो रेल फैंस जिन मलब उनको अंदर की बात पता चल जाती है शायद रेलवे के अंदर की तो एक तोन में से उनकी रेलवे में जो भी है तो भाई मैं नाम न कि दिसंबर में ही होगा या नोवंबर में में भी तो भाई हो जाना चाहिए था वैसे तो तो खैर इलेक्ट्रिफिकेशन अपडेट की बात यही थी बढ़िंडा से अब और के बीच में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव आ रहे है आज कल कल ही मैंने यानी की छे ता माफ की जि के बीच होगा ना तभी काम होगा और मैंने न्यूस तुनिए कि लालगड में भी काफी काम हो चुका है वो थोड़ा काम पैड़नेंगे फिर हो सकता है जल से जल लालगड अब और को इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव दे दिया जाए लेकिन उसमें भी अभी काफी टाइम लग खतर करना चाहूंगा विक्का नेर से हमरीत सर एक्सप्रेस के बारे में तो उसमें जो साथ स्लिपर के कोईस्टे उनमें से दो को हटाकर ऐसी थार्ड एकॉनमी का कोच कर दिया है तो भाई वैसे AC 3rd economy को कोई पसंद तो करता नहीं है मलब सब को इतना खास क्योंकि उसका किराया भी जाता है तो मलब वो इतना जाता है successful हुआ नहीं कोच तो पता नहीं भाई ये क्यों लगा रहे इस ट्रेयल में तो खेर वो सब छोड़ी है तो और किसी अगर रेल अपडेट की बात करूँ तो रमेश्वरम से अजमीर जो हमसफर एक्सप्रेस थी उसका एक्सटेंशन फिरोजपुर तक काफी पहले हो चुका था काफी पुरानी न्यूस है लेकिन आज वो फ़र्ष्ट चल रही है फ़र्ष्ट ये फिरोजपुर आएगी जब तक मैं ये वीडियो अप्लोड करूँगा आ चुकी होगी तो भाई आज की वैसे रेल अपडेट में ये न्यूस थी तो उमीद करते हैं भाई सी एरेस जल्दी करें यार क्या कर रहे है यार ये क्या दो महीने मतलब नुमबर तक करेंगे क्या सीन है यार तो चलिए खैर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई